Hello everyone and I welcome you all to our YouTube channel Civil Services Platform. तो आज के इस वीडियो में हम लोग modern history of bihar को कंटिन्यू करेंगे। हम लोग लास्ट लेसन में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट तक हम लोग किए थे, तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे फ्रॉम द स्वराजिस्ट मूवमेंट। ठीक है, तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं, नए हैं तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये जो स्वराजिस्ट मूवमेंट था, ये एक तरह से जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ख़त्म हुआ तो एक तरह से पॉलिटिकल वैकम हो जाता है कि अब क्या करना है, क्योंकि गांधी जी भी अब अपना, आ, फेज में मतलब कि अपना ट्रूस मूवमेंट में चले गए, वो, वो अब उतना पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं शो कर रहे हैं। ठीक है, तो अब क्या होता है ना कि जो कांग्रेस था ये इसमें एक तरह से डिवीज़न हो जाता है, ये दो फेज़ में डिवाइड हो जाता है। एक है कि जो बोलता है कि हम लेजिस्लेटिव काउंसिल को ज्वाइन करेंगे, और दूसरा वो होता है जो बोलता है नहीं, हम लोग लेजिस्लेटिव काउंसिल को ज्वाइन नहीं करेंगे और हम लोग गांधीयन पाथ को फॉलो करेंगे। ठीक है, तो इसी time all India Congress session होता है गया में, और गया bihar में, तो ये इसके लिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इसे प्रिसाइड करते हैं चितरंजन दास, और ये होता है दिसंबर 1922 को। ये से, यही सेशन में रिजल्ट हुआ कि कांग्रेस जो था वो बट गया, एक वो, वो जो लेजिस्लेटिव काउंसिल में जाना चाहता था और दूसरा जो उसको अपोज करके गांधीयन पाथ, पाथ को सपोर्ट करता था। तो जो लेजिस्लेटिव काउंसिल में जाना चाहते थे, ठीक है, जो लेजिस्लेटिव में जाना चाहते थे वो थे सी आर दास, फिर मोतीलाल नेहरू और अजमल खान। ठीक है, और फिर जो गांधीयन आइडिया को फॉलो करेंगे वो होंगे वल्लभ भाई पटेल, सी राजगोपालचारी और M A Ansari. They were the non supporters of the of the entry of the legislative council. फिर मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास जो है, ठीक है, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ये बाद में जाकर के स्वराज दल बनाते हैं। नारायण प्रसाद इसमें फर्स्ट चेयरमैन है और अब्दुल बारी इसके फर्स्ट सेक्रेटरी है। ठीक है, फिर एक ये जो स्वराज दल था उसका एक ब्रांच bihar में भी खुलता है, जिसे श्री कृष्णा सिंह उसे लेड करेंगे, उसे हेड करेंगे। ठीक है, तो ये स्वराजिस्ट मूवमेंट हुआ। इसके बाद धीरे-धीरे क्या होता है कि bihar में अब साइमन कमीशन आता है, क्योंकि ये ऑल इंडिया में आता है, इसी में लाला लाजपत राय का डेथ भी हो गया था, उन पर लाठीचार्ज हो गया था। तो फिर इस टाइम क्या होता है कि एक ऑल इंडिया पार्टी मीटिंग होता है, ये आपका अनुग्रह नारायण सिंह के, अ, लीडरशिप में होता है। तो कमीशन जो है ये पटना भी पहुंचता है ऑन ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर 1928। तो साइमन कमीशन में क्या था कि इसमें कोई इंडियन मेंबर्स को इंक्लूड नहीं किया, बोला कि हाँ हम लोग इंडियन मेंबर्स को इंक्लूड करेंगे, बट जब वो आए तो देखा गया कि नहीं, इसमें तो इंडिया का कोई रिप्रेजेंटेटिव ही नहीं है, जो है सब ब्रिटिश ऑफिशियल्स है। तो इसके लिए हम लोग प्रोटेस्ट किए और बोले कि साइमन गो बैक। ठीक है, तो उसके बाद फिर अब बॉयकॉट मूवमेंट, क्योंकि ये तो बॉयकॉट मूवमेंट स्वदेशी मूवमेंट का ही पार्ट है, स्वदेशी प्लस बॉयकॉट, ये हम लोग 1905 जब से पार्टीशन ऑफ बंगाल होता है तब से हम लोग किए जा रहे हैं। तो इसमें ये था कि हम लोग जो फॉरेन गुड्स है उसको बॉयकॉट करेंगे और हम लोग देसी गुड्स को अडॉप्ट करेंगे, ठीक है, एक तरह से इंडिजिनस कि हम लोग खादी को बहुत ज़्यादा प्रमोशन मिलने लगा अब। तो बिहार कांग्रेस में क्या होता है, in Bihar the Congress committee started campaigning to popularise the khadi through magic lantern to reach the villages and carry the signature campaign, ठीक है, ये लोग जाने लगे गांव-गांव और खादी कैंपेन को प्रमोट करने लगे। और एक और बात कि ये जो पीडीएफ है आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका आप सर्च कीजिएगा Civil Services Platform, F O M कीजिएगा, एफ आर ओ एम नहीं, ठीक है, एफ ओ आर एम नहीं, एफ ओ एम, क्योंकि जो पुराना चैनल था वो आ, क्योंकि मेरा टेलीग्राम आईडी डिलीट हो गया तो वो भी चैनल में अब मेरा कुछ मतलब हम उसमें कुछ डाल नहीं सकते, तो जो होगा इसी चैनल पे होगा। इसमें मात्र अभी बहुत कम मेंबर है, ठीक है, आपको इसमें लेस देन फिफ्टी मेंबर्स है अभी, क्योंकि ये चैनल नया ही क्रिएट किया गया है। तो आप लोग इसे ज्वाइन कीजिएगा, इसी इसमें आपको ये पीडीएफ फ्री में मिल जाएगा। तो आगे हम लोग देखते हैं, आगे होता है पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज क्या होता है कि जब जवाहरलाल नेहरू जब कांग्रेस में आते हैं धीरे से, मतलब धीरे धीरे आते हैं, तो 1930 में रावी नदी के पास लाहौर सेशन होता है, तो वहाँ पर ये पूर्ण स्वराज का डिक्लेरेशन करते हैं कि हमको तो अब कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, क्योंकि ये एक तो यूथ नेता थे उस टाइम, तो एक तरह से इनमें ये नहीं था कि अब हम लोग जो अगर वो डोमिनियन स्टेटस भी दे देता है तो हम लोग उसको सह लेंगे, नहीं, अब हम लोग को कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। तो उसका प्रभाव बिहार में भी होता है। तो 20 जनवरी 1930 को the Bihar Congress working committee ये इंडोर्स करता है the complete independence of Congress to the unfurling of the flag. यहाँ पे झंडा रोहन हुआ और फिर हम लोग ये बोले कि अब हम लोग को भी आज़ादी चाहिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। उसके बाद क्या होता है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो हुआ ना, ये एक तरह से क्यों हुआ, क्योंकि साइमन कमीशन फेल हो गया और महात्मा गांधी जो 11 पॉइंट्स दिए थे, महात्मा गांधी 11 पॉइंट्स दिए थे, बोले थे कि तुम ये हमको करके दिखाओ, और इसका डेडलाइन दिए थे कि हमको 31 जनवरी तक हमको ये चाहिए, तुम दे दो, वरना हम लोग सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च कर देंगे। तो ये तो कर नहीं पाया ब्रिटिश, तब क्या, अब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च हो गया। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में क्या होता है कि अब गांधी जी ये दांडी मार्च लेकर के जाएंगे। ये दांडी मार्च 24 दिन तक होता है और ये 12 मार्च को स्टार्ट हुआ था और ये जा कर के 6 अप्रैल तक हुआ, ठीक है, 1930। इसमें 240 माइल गांधी जी कवर किए और इसमें लगभग 78 मेंबर्स थे। आप लोग ये लिख सकते हो।
फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अगर हम लोग सिर्फ bihar के कंटेक्स्ट में देखें तो doctor Rajendra Prasad after the salt satyagraha choose the six April 1930, ठीक है, 6 अप्रैल 1930 को वो बोले कि हम लोग इस डे को मूवमेंट स्टार्ट करेंगे। Pandit Jawaharlal visited Bihar for the success of the satyagraha. He travel Bihar from thirty first March to third of April 1930। ये आ, आते हैं bihar में नेहरू जी और 31 मार्च से थर्ड अप-, 3 अप्रैल तक bihar में थे। ये मूवमेंट जो था ना, ये दो जगह बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ, एक था चंपारण, एक था सारण, चंपारण डिस्ट्रिक्ट और सारण डिस्ट्रिक्ट। और इसका इन्फ्लुएंस धीरे धीरे पटना में, बेतिया में, हाजीपुर, दरभंगा इस तरफ भी हुआ। ये जो मूवमेंट था ये एम्फसाइज किया खादी पर और फिर और स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक कि हाँ भाई हम लोग को मतलब खाना पीना मतलब दारू वारू अल्कोहल से नहीं पीना। फिर refusal of the to pay चौकीदारी टैक्स, चौकीदारी टैक्स देने से भी हम लोग मना कर दिए। स्वदेशी कमेटी को सेटअप किया गया था पटना में। मूवमेंट, इसमें वीमेन का भी बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन था, women her section of the society से इसमें आगे पार्टिसिपेट करती है। सच्चिदानंद सिन्हा, हसन इमाम, सर अली इमाम इसमें प्रोमिनेंट लीडर्स थे, ठीक है। फिर बीहपुर सत्याग्रह भी इस टा-, इस टाइम स्टार्ट किया गया। In the protest of the lathi charge on doctor Rajendra Prasad and professor Abdul Bari, Rai Dwarkanath ये लोग, आ, रिजाइन कर देते हैं bihar लेजिस्लेटिव काउंसिल से। कौन? राय बहादुर द्वारकानाथ। फिर चंद्र, चंद्रावती देवी, राम सुंदर सिंह, ये सब और भी लीडर्स थे जो कि एक्टिव पार्टिसिपेशन किए थे। फिर चंपारण, भोजपुर, पूर्णिया, सारण, मुजफ्फरपुर, ये सब इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट था जहाँ पर ये सब मूवमेंट फ्लरिश हुआ। फिर Gorkha police were employed for the brutal suppression of the movement, ठीक है। इसमें एक चीज़ हम लोग और कर सकते हैं, आप लोग ये लिख सकते हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पटना में श्री अंबिका, श्री अंबिका कांत सिंह, ठीक है, और राम वृक्ष बेनीपुरी, ये लोग जो थे ना, ये लोग क्योंकि bihar जो था वो तो लैंडलॉक स्टेट है, तो यहाँ पे समुद्र तो मिलेगा नहीं कि हम लोग सॉल्ट सत्याग्रह को मतलब सॉल्ट को अबॉलिश करें, सॉल्ट लॉ को, तो ये लोग नाकश पिंड, ठीक है, यहाँ पर गैदर हुए और फिर यहाँ पर आकर के ये लोग इसको किए, मतलब, अ, सॉल्ट को, सॉल्ट लॉ को अबॉलिश करते हैं, ठीक है। फिर एक छपरा जेल में इस टाइम एक नेकेड स्ट्राइक होता है, ठीक है, छपरा जेल में यहाँ पे एक नेकेड स्ट्राइक भी होता है। और जमुना सिंह ये प्रेसिडेंट थे सारण यूनियन बोर्ड के, Jamuna Singh who was the president of the Saran Union Board, ये भी ना रिजाइन कर देते हैं in support of the non payment of the चौकीदारी टैक्स। तो जमुना सिंह को याद रखना, ये सारण से बिलोंग करते थे, ये भी रिजाइन किए। क्यों? क्योंकि जो चौकीदारी टैक्स है उसका नॉन पेमेंट के लिए। फिर स्वदेशी जो एसोसिएशन था वो पटना में खुला, ठीक है, Swadeshi association was setup in Patna, तो इसे सेटअप किया गया सर अली इमाम के द्वारा, ठीक है। आप ये सब लिख सकते हैं, ये सब इसमें नहीं दिया हुआ है।
फिर कृष्ण सभा और किसान सभा और bihar देखें तो Kisan Sabha was organise in 1922 by Mohammad Zubair and Shri Krishna Singh in Munger. ये मुंगेर में मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्णा सिंह के द्वारा किया गया। श्री कृष्णा सिंह मुंगेर से ही थे, ठीक है। फिर Bihar provincial Kisan Sabha was set up in 1929 by Swami Sahajanand Saraswati to mobilise the peasant grievance against the zamindar atrocities of occupancy rights. ये जमींदार का जो एक्सप्लॉयटेशन करते थे, इसी के लिए स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा bihar प्रोविंशियल किसान सभा का स्टैब्लिशमेंट हुआ 1929 को। फिर यूनाइटेड पॉलिटिकल पार्टी को फॉर्म किया गया by the zamindars to suppress the peasant. जैसे कि बहुत ज़्यादा मतलब जो आ, ये लोग करते थे, तो फिर जमींदार जमींदार भी ऐसा किए कि वो लोग भी अपना पॉलिटिकल पार्टी लेके आए कि हाँ क्योंकि तुम पीजेंट्स लोग हम पे कर रहे हो, हम भी तुम पे करते, तो टू सप्रेस द पीजेंट्स, ठीक है। पर स्वामी सहजानंद सरस्वती का इस टाइम बहुत ज़्यादा अच्छा काम किया गया और भी लोग के साथ द्वारा किया गया, जैसे राहुल संस्कृतियान हो गए, पंडित यमुना काजी हो गए, ये लोग। फिर Bihar Kisan Sabha was formed in 1933। फिर all India Kisan Sabha was formed in 1936, ये लखनऊ में ऑर्गेनाइज किया गया था। स्वामी सहजानंद सरस्वती इसके प्रेसिडेंट बने थे और N G Ranga was made secretary. N G Ranga belong to Andhra Pradesh, okay. फिर नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि Pandit Yamuna Karjee and Rahul Sankrityayan who who were the followers of Swami Sahajanand Saraswati started Hindi weekly, एक पेपर लेकर के आते ये हुंकार नाम से 1940 में, which became the mouthpiece of the agrarian and the peasant movement in Bihar. ये एक तरह से बहुत इंपॉर्टेंट वर्क बनता है एग्रेरियन और पीजेंट मूवमेंट के लिए, मतलब किसानों की दुख भरी कहानी होगी इसमें, और फिर बहुत ज़्यादा मतलब कैसे जो ब्रिटिशर्स है, कैसे जो ज़मींदार है वो किसानों को एक्सप्लॉइट करते हैं, वो सब था इसमें, ठीक है। फिर Bihar socialist party, Bihar socialist party देखिए उस टाइम क्या हुआ था कि सोशलिज्म जो था वो बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा था। सोशलिज्म का प्रभाव में नेहरू भी थे और सोशलिज्म के प्रभाव में सुभाष चंद्र बोस भी थे, ठीक है। तो bihar में भी इसका इन्फ्लुएंस आता है एक तरह से। सोशलिज्म मतलब कि वेलफेयर, अब सब चाहता है कि नहीं लोग है तो ऐसा नहीं है कि बस जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं या जो ऊपर क्लास के लोग हैं उन लोगों का ही होना चाहिए, सबका होना चाहिए, गरीब लोगों को भी रहने को घर मिलना चाहिए। तो उसी के बेसिस पे bihar सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया जाता है। तो इसका जो गठन मतलब जो फॉर्मेशन होता है 1931 में होता है बाय गंगा शरण सिन्हा, राम वृक्ष बेनीपुरी और रामानंद मिश्रा, ठीक है। bihar कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को फॉर्म किया जाता है। देखिए एक bihar सोशलिस्ट पार्टी जो 1931 में बना और bihar कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी जो है वो 1934 में बनता है, ठीक है। ये कब? जब Jayaprakash Narayan convened the meeting at the Anjuman Islamia hall in Patna, ठीक है। अंजुमन इस्लामिया हॉल पटना में ये आकर के मीटिंग किए थे, तब bihar कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी बनता है 1934 में।
आचार्य नारायण देव इसके पहले प्रेसिडेंट थे और जयप्रकाश नारायण इसके सेक्रेटरी थे। ठीक है, कौन? जयप्रकाश नारायण इसके सेक्रेटरी थे और Acharya Narayan Dev he was the first president. फिर देखते हैं the first Congress cabinet in Bihar. देखिए अब 1935 में जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया तो ये बोल दिया कि अब हम लोग एक तरह से अब इलेक्शन करवाएंगे और हम लोग प्रोविंसेस में गवर्नमेंट स्टैब्लिश करेंगे। तो इसी के अकॉर्डिंग 1937 में इलेक्शन होता है, तो bihar में भी अपना एक कैबिनेट स्टैब्लिश होता है। तो government of India act 1935 came with constitutional remedies and the provincial autonomy in the state as well as the dual administration in the center that resulted many constructive work. For example, election was held in 152 election zones. The Congress fights election with 107 members, from which 98 were the winners. फिर Congress got the massive majority, Congress बहुत भारी मेजोरिटी से जीतते हैं in the Legislative Council, in which 8 candidates were the winners. But Shri Krishna Singh refuses to form the government. Hence, Muhammad Yunus को बनाया गया the leader of the independent candidates who formed the government. Thus Muhammad Yunus became the first Prime Minister of Bihar. ठीक है, उस टाइम प्राइम मिनिस्टर का कॉन्सेप्ट हुआ करता था, चीफ मिनिस्टर का नहीं। ठीक है, चीफ मिनिस्टर का कॉन्सेप्ट 1947 के बाद ही आता है, एक तरह से 1948 के बाद जब इंडिया में पहली बार इलेक्शन होता है। फिर on twenty July the Congress committee the Congress cabinet was formed by the Shri Krishna Singh. 20 जुलाई को कांग्रेस कैबिनेट को फॉर्म किया गया श्री कृष्णा सिंह के द्वारा। Shri Ram Dayalu Singh and the Professor Abdul Bari was the speaker and deputy speaker of the legislative speaker of the legislative council respectively. जो श्री राम दयालु सिंह थे और जो प्रोफेसर अब्दुल बारी थे ये स्पीकर थे। ठीक है, ये स्पीकर थे राम दयालु सिंह और अब्दुल बारी ये डेप्यूटी स्पीकर थे लेजिस्लेटिव काउंसिल के। The newly elected members did tremendous jobs like the government, like the removal of ban on press magazine, फिर रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर। ये लोग आए तो क्या किए, जितना प्रेस पे बैन था, क्योंकि बोल, बोलने मतलब हम लोग का अपना रखने नहीं दिया जाता था उस टाइम। ब्रिटिशर्स के द्वारा बहुत सारा एक्ट आता है, जैसे वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आता है, ठीक है, वो सब के द्वारा हम लोग का जो हम लोग एक तरह से ब्रिटिश के अगेंस्ट बोलते थे वो नहीं बोले, बोल, बोलने दिया जाता था, तो उसको हटाया गया। जितने हम लोग के पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे जो आज़ादी के लिए लड़ते थे उनको भी जेल में डाल दिया जाता था, तो उनको निकाला गया। फिर removal on the problems of the Kastkari Bandobast, जो कस्तकारी बंदोबस्त था उसको उसका प्रॉब्लम से हटाया गया। फिर raising the status of Harijan, जो S T S C communities के लोग थे उनका स्टेटस को रेज करने की कोशिश किया गया। फिर resignation of Shri Krishna Singh ये कृष्णा, श्री कृष्णा सिंह रिजाइन दे देते हैं when the British announce that India is also participating in the Second World War. ये क्वेश्चन आ सकता है that when did Shri Krishna Singh resign before the independence. तो जब world war, world war two declare हुआ और उस टाइम जब इंडिया बोला कि हाँ हम लोग मदद करेंगे सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ब्रिटिश का, तो उस टाइम कृष्णा सिंह रिजाइन कर देते हैं। And the Congress started resentment of the decision, और कांग्रेस इस डिसीजन का रिसेंटमेंट करने लगा, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही देखते हैं। जो क्विट इंडिया मूवमेंट है और जो ट्राइबल मूवमेंट है ये हम लोग अगले लेक्चर्स में देखेंगे, ठीक है। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। टिल देन पढ़ते रहिए। Thank you so much.